Hello everyone, I welcome you all to this incredible platform of Learn with Mizu. तो आज की इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे? आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे MCQs on indicators of social development. हम एमसीक्यूज़ ही नहीं डिस्कस करेंगे, हम इस पूरे टॉपिक को डिस्कस करेंगे। जब हम इसको डिस्कस कर लेंगे आपको सारी चीज़ें कम्प्लीटली समझ आ जाएंगी, ठीक है। लेकिन मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी। अब रिक्वेस्ट क्या है? रिक्वेस्ट ये है कि आप जब भी मेरा वीडियो लेक्चर देखते हैं अपने पास एक पेन और एक नोटबुक रख लिया करें, जो आपको बहुत हेल्प करेगा, क्योंकि आप जो चीज़ें नोट करेंगे वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगी। आज हम इसे अच्छी तरह से देखेंगे क्या है ये हमारे पास indicator of social development, unit 4 है आपका, स्पेशलाइजेशन का है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। चलिए जी हम स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। डियर एस्पिरेंट्स, यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, what does H D I stands for in in the context of human development. Option थे आपके सामने ह्यूमैनिटेरियन डेवलपमेंट इंडेक्स, या फिर हमारे पास ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, या फिर ह्यूमैनिटेरियन डाइवर्सिटी इंडेक्स, या फिर ह्यूमन डाइवर्सिफिकेशन इंडेक्स। देखें तो देखें इस क्वेश्चन का आंसर हमारे पास क्या है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। क्या है आंसर इसका? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है एच डी आई की फुल एब्रीवेशन होती है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, और इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। देखिए ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की भी बात करेंगे डिटेल में, लेकिन हम पहले बात करते हैं इंडिकेटर्स ऑफ सोशल डेवलपमेंट की। थ्रू एमसीक्यूज़ हम बात कर लेंगे, सारे टॉपिक को डिस्कस कर लेंगे। मैंने इस वीडियो में 40 एमसीक्यूज़ लिए हैं। कितने? 40 एमसीक्यूज़ लिए हैं, सभी इंपॉर्टेंट होंगे। लेकिन हम बात मुद्दे की करते हैं कि इंडिकेटर्स ऑफ सोशल डेवलपमेंट आखिर क्या है। चलिए यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। आपका काम है नोट करना जो चीज़ें मैं बताऊँगा। सबसे पहले आपको इतना पता होना चाहिए सोशल इंडिकेटर क्या होता है। क्या सोशल इंडिकेटर क्या होता है, आपको यही पता होना ज़रूरी है। ऐसे आपको टॉपिक की समझ नहीं आएगी। सोशल इंडिकेटर्स क्या है? सोशल इंडिकेटर्स आर स्टैटिस्टिक्स। ये क्या होते हैं? स्टैटिस्टिक्स होते हैं जो यूज्ड किए जाते हैं किसको मेजर करने के लिए? Use to measure various aspects of, use to measures लिख सकते हैं आप, लिख लें, use to measure various aspects of, various aspects of social wellbeing. क्या? Social wellbeing, social wellbeing, okay. उसके बाद अपने ये याद रखना है progress and quality of life within a society. क्या कहा मैंने? सोशल इंडिकेटर्स ये स्टैटिस्टिक्स होते हैं जो मेजर करते हैं वेरियस एस्पेक्ट्स किसके? सोशल वेलबींग के, सोशल वेलबींग के। एक चीज़ मैंने ये कही और मैंने फिर कहा progress and quality of life. Progress और जो क्वालिटी होती है लाइफ की, प्रोग्रेस and quality of life. कहाँ पे? Quality of life within a society में। किसके अंदर? एक सोसाइटी के अंदर ये यूज़ किए जाते हैं मेजर करने के लिए various aspects of social wellbeing, progress and quality of life एक सोसाइटी के अंदर ये मेजर करते हैं। चलो ये तो हमारे पास बात हो गई, लेकिन आपको इतना पता होना चाहिए कि जो इंडिकेटर्स ऑफ सोशल डेवलपमेंट हैं इनमें डिफरेंट डिफरेंट इंडिकेटर्स आते हैं। इकोनॉमिक इंडिकेटर्स आते हैं, क्या आते हैं? इकोनॉमिक इंडिकेटर्स होते हैं, ओके ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या होता है? हेल्थ इंडिकेटर्स होते हैं, ठीक है, हेल्थ इंडिकेटर्स भी हो गए। उसके बाद क्या होते हैं हमारे पास? उसके बाद एजुकेशन इंडिकेटर्स होते हैं। क्या होते हैं? एजुकेशन इंडिकेटर्स। एक एक चीज़ को अच्छे से समझना तभी टॉपिक की समझ आएगी। आप आगे पीछे अपना टाइम वेस्ट करते रहेंगे, कहीं पे एमसीक्यूज ढूंढेंगे, कहीं पे पूरा लेक्चर ढूंढेंगे, आपका पूरा दिन वेस्ट हो जाएगा। यहाँ पे मैं जो चीज़ें आपको लिखवा रहा हूँ नोट करते जाएँ। इकोनॉमिक इंडिकेटर होते हैं, हेल्थ इंडिकेटर होते हैं, एजुकेशन इंडिकेटर होते हैं, उसके बाद हमारे पास इन्वायरमेंटल इंडिकेटर भी होते हैं। क्या होते हैं? इन्वायरमेंटल इंडिकेटर, ये भी नोट कर लें, इन्वायरमेंटल इंडिकेटर्स भी होते हैं। चलिए एक ये भी हो गया। एक हमारे पास हाउसिंग इंडिकेटर भी होते हैं। क्या? हाउसिंग इंडिकेटर, करें नोट, हाउसिंग इंडिकेटर। मैं नहीं चाहता कि आपका ये टॉपिक यहाँ मिस हो जाए, और देखें बोर नहीं होना है, पूरे टॉपिक को अच्छे से समझना है। हाउसिंग इंडिकेटर होते हैं, इतना समझ आ गया, ओके सर समझ आ गया। फिर हमारे पास सोशल कोहेंशन इंडिकेटर भी होते हैं। क्या? सोशल कोहेंशन इंडिकेटर भी होते हैं, सोशल कोहेंशन इंडिकेटर भी होते हैं। इतना समझ आ गया। देखें एमसीक्यूज हम डिस्कस कर लेंगे, 40 एमसीक्यूज लिए हैं, वो उनके आंसर आप खुद देंगे जब आपको टॉपिक समझ आ जाएगा। ऐसे ही फिर आप एग्जाम में भी अच्छे से ये टॉपिक जो है क्वेश्चन आएगा आप क्लियर कर लेंगे, ठीक है, ओके सर। देखिए मैंने कहा कि हमारे पास सबसे पहले मैंने आपसे क्या कहा था कि जो सोशल इंडिकेटर्स होते हैं ना, इकोनॉमिक इंडिकेटर्स होते हैं। मैंने आपसे कहा हमारे पास इकोनॉमिक इंडिकेटर्स होते हैं, यही बात कही थी, हाँ सर यही कही थी। इकोनॉमिक इंडिकेटर्स में आपको ये पता होना चाहिए कि जैसे कि हमारे पास क्या होता है, इनकम डिस्ट्रीब्यूशन होता है, उसमें इनकम डिस्ट्रीब्यूशन की हम बात करते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं पॉवर्टी रेट की बात करते हैं उसके अंदर। उसके बाद और किसकी बात करते हैं, अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात करते हैं। किसके अंदर आता है ये सारी चीज़ें? आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि बताएँ इकोनॉमिक इंडिकेटर्स के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं। मैंने कहा एक होता है इकोनो इनकम डिस्ट्रीब्यूशन, क्या कहा मैंने? इनकम डिस्ट्रीब्यूशन इसमें आता है इकोनॉमिक इंडिकेटर में। फिर मैंने कहा पॉवर्टी रेट्स आता है किसके अंदर, इन इकोनॉमिक इंडिकेटर्स में। फिर मैंने कहा अनएम्प्लॉयमेंट रेट आता है किसके अंदर, मैंने बताया इकोनॉमिक इंडिकेटर में। जो चीज़ें मैंने अभी नोट करवाई ना उनके अंदर क्या क्या आता है, इनकम डिस्ट्रीब्यूशन, पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट। इतना समझ आ गया? ओके सर आ गया।
अब देखें, यहाँ तक समझ आया ना? हाँ। उसके बाद क्या होता है कि हमें ये पता होना चाहिए कि जो हमारे पास इकोनॉमिक इंडिकेटर्स होते हैं, अब या जो हमारे पास हेल्थ इंडिकेटर्स होते हैं, उसमें आप और चीज़ें पहले थोड़ी सी नोट कर लें, फिर मैं आपको थोड़ी और चीज़ें बता देता हूँ। देखिए, आपने नोट कर लिया इकोनॉमिक इंडिकेटर, हाँ कर दिया। अब आप करें हेल्थ इंडिकेटर, जो हमारे पास हेल्थ इंडिकेटर्स है, हेल्थ इंडिकेटर्स में क्या क्या आता है। हेल्थ इंडिकेटर, हेल्थ इंडिकेटर के अंदर हमारे पास आती है लाइफ एक्सपेक्टेंसी। ये चीज़ें मैं अभी आपको डिस्क्राइब भी करवाऊंगा। हेल्थ लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या होता है, ये हमारे पास किसके अंदर आता है, ये हमारे पास हेल्थ इंडिकेटर के अंदर आता है। इन्फेंट मोर्टालिटी रेट किसके अंदर आता है, ये हमारे पास हेल्थ इंडिकेटर के अंदर आता है। इन्फेंट मोर्टालिटी रेट नोट करें, इन्फेंट मोर्टालिटी रेट मैं आराम से पढ़ाऊँगा, ठीक है, आपने बोर नहीं होना है, ये समझ आ गया। और एक होता है प्रिवेलेंस ऑफ डिजीजेज भी हमारे पास हेल्थ इंडिकेटर के अंदर आता है। क्या बोला, बोला मैंने यहाँ पे, prevalence of, prevalence of sorry prevalence of diseases किसके अंदर आते हैं, ये हमारे पास, ये भी हमारे पास आते हैं हेल्थ इंडिकेटर के अंदर। ओके, यहाँ तक समझ आया। उसके बाद आप नोट करें एजुकेशन इंडिकेटर के अंदर क्या क्या आता है। एजुकेशन इंडिकेटर जो मैंने आपको शुरू में लिखवाया, एजुकेशन इंडिकेटर की जब बात करते हैं तो एजुकेशन इंडिकेटर के अंदर हमारे पास क्या क्या आता है ये आप देख सकते हैं। जैसे कि लिटरेसी रेट आता है इसके अंदर, सच एज क्या क्या, ये पूछा जाएगा एग्जाम में। सबसे पहले आता है लिटरेसी रेट, क्या आता है, लिटरेसी रेट, ये पता होना चाहिए आपको। उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए इनरोलमेंट रेट होता है इसमें अंदर, इनरोलमेंट रेट आता है इसमें, ओके ठीक है जी। उसके बाद क्या आता है हमारे पास एजुकेशन के अंदर, एजुकेशनल रेट आता है। एजुकेशनल रेट जो अटेनमेंट लेवल होता है, ये हमारे पास एजुकेशन रेट भी एजुकेशन इंडिकेटर में आएगा, ठीक है। इतना समझ आ गया? हाँ सर आ गया। उसके बाद आपने एक चीज़ और नोट करनी है, इन्वायरमेंटल इंडिकेटर्स में क्या आएगा, जैसे कि एयर एंड वाटर की बात करते हैं, एयर एंड वाटर की बात करते हैं हम इन्वायरमेंटल इंडिकेटर्स में, इनकी मतलब क्वालिटी की बात करते हैं, एयर एंड वाटर क्वालिटी की बात करते हैं, पोल्यूशन लेवल की बात करते हैं, पोल्यूशन लेवल की बात करते हैं इसमें हम, ओके। उसके बाद हम एक्सेस टू ग्रीन जो हमारे पास स्पेसेस हैं उनके बारे में बात करते हैं। यहाँ तक समझ आया। उसके बाद हमारे पास होता है हाउसिंग इंडिकेटर। क्या होता है, हाउसिंग इंडिकेटर। हाउसिंग इंडिकेटर, आज मेरी थोड़ी हेल्थ ख़राब है इसलिए मैं थोड़ा ढीला बोल रहा हूँ। हाउसिंग इंडिकेटर्स क्या है, such as homeless rate, homelessness rate आ जाता है इसमें। उसके बाद हाउसिंग अफोर्डेबिलिटी आता है एंड हाउसिंग क्वालिटी भी इसी के अंदर आता है। ये चीज़ें आप नोट कर सकते हैं, होमलेसनेस रेट्स, हाउसिंग अफोर्डेबिलिटी और हाउसिंग क्वालिटी, ओके, ये आपने याद रखना है। अब मैंने आपको एक चीज़ और लिखवाई थी, social cohesion indicator. Social cohesion indicator के अंदर हमारे पास क्राइम रेट्स आते हैं। क्या आते हैं, क्राइम रेट्स आते हैं। उसके अंदर और हमारे पास क्या आता है, सोशल कैपिटल आती है।
ओके, उसके बाद क्या आता है और इसके अंदर, इसके अंदर और आता है हमारे पास जो हमारे पास यहाँ पे आपने याद रखना है ट्रस्ट इन इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं हमारे पास, ये भी इसके अंदर आते हैं, ट्रस्ट और इंस्टीट्यूशंस। इतना समझ आ गया। ओके, ये जो सारे इंडिकेटर्स मैंने आपको बताया ना अभी, ये सारे इंडिकेटर्स यूज किए जाते हैं जो जितने भी पॉलिसी मेकर्स होते हैं, रिसर्चर्स होते हैं या ऑर्गेनाइजेशन होती हैं, असेस करने के लिए सोशल किसको प्रोग्रेस को आइडेंटिफाई करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए एरिया ऑफ कंसर्न्स को, और फिर ये इन्फॉर्म करती है पॉलिसी डिसीजन को, और एम्ड इनका क्या होता है, इंप्रूविंग करना overall wellbeing of a population की वेलबींग के लिए। समझ आया सोशल इंडिकेटर्स का काम क्या है। अब एक बेस हमारे टॉपिक का बन चुका है कि सोशल इंडिकेटर्स क्या-क्या होंगे। जैसे मैंने आपको कहा था ये एक स्टैटिस्टिकल सीरीज होती है जो यूज की जाती है मॉनिटर करने के लिए सोशल सिस्टम को, हेल्पिंग करती है आइडेंटिफाई चेंज को एंड गाइड करती है इंटरवेंशन को कि वो अल्टर करे कोरस ऑफ सोशल चेंज को। लेकिन मैंने आपको जो पहले डेफिनेशन इसकी लिखवाई थी वो बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन थी। मैंने क्या लिखवाया था आपको कि social indicators are statistics use to measure various aspects of social wellbeing, progress and quality of life within a society. Okay sir, इतना समझ आ गया। सर आगे क्या है, आगे बात करते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ों की। देखिए क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेंगे, मैंने आपको फिर से बता रहा हूँ, पहले हमारा टॉपिक क्लियर होना चाहिए, क्वेश्चन आप खुद करेंगे। चलिए हमने एजुकेशन इंडिकेटर की बात करी थी, पहले उसी की बात कर लेते हैं। देखिए एजुकेशन क्या है, एक बेसिक ह्यूमन नीड होती है और ये एक की फैक्टर होता है डेवलपमेंट में। अगर एजुकेशन की हम बात करते हैं, एजुकेशन के अंदर मैंने आपको बताया था लिटरेसी रेट्स होता है। क्या होता है लिटरेसी रेट। अब लिटरेसी रेट पे आपको एक क्वेश्चन बन जाएगा, लिटरेसी रेट क्या होता है। लिटरेसी रेट की जब डेफिनेशन की बात की जाती है तो literacy rate is defined by the percentage of population. जो परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन कौन सी होगी ये आप नोट कर सकते हैं, defined by the percentage of population, population of a given age group that can read, जो क्या कर सकता हो, रीड कर सकता हो और क्या कर सकता हो, एंड राइट कर सकता हो, जो लिख भी सकता हो और पढ़ भी सकता हो, ठीक है। और अडल्ट लिटरेसी रेट्स की बात करें हम, मैं आपको वो बाद में बताता हूँ, लेकिन पहले आपको ये पता होना चाहिए ऐसा शख्स जो लिख भी सकता हो, पढ़ भी सकता हो, ठीक है, तो वो हमारे पास किस के केस में आ जाता है, लिटरेसी रेट के केस में आ जाता है, ठीक है। Defined by the percentage of the population of a given age group that can read and write, जो पढ़ सकते हूँ, जो लिख सकते हूँ, ये हमारे पास लिटरेसी रेट्स होता है। ये आपने थोड़ा सा इसके बारे में याद रखना है, इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, उसके बाद अगर हम बात करते हैं ना, हमारे पास यहाँ पे ओवरऑल लिटरेसी रेट अगर जो इंडिया की बात करें तो कितना है ये पूछा जा सकता है आपसे। देखिए आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, आप नोट करें, अब एक एक चीज़ को नोट करें, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगी। अगर हम 2022 की बात करते हैं, the degree of literacy rate in India was about 76.32%। कितना है, 36 पॉइंट, जो हमारे पास थर्टी टू परसेंट है, seventy six point thirty two percent sorry, with the majority of literate Indians being man है इसमें, ये आपको पता होना चाहिए। और जो एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि जो ग्लोबल लिटरेसी रेट है for people aged fifteen and above is about eighty six percent, ठीक है। लेकिन आपको जो पॉइंट याद रखना है वो ये याद रखना है कि ओवरऑल लिटरेसी रेट जो है वो अभी इंडिया का कितना है, वो seventy six point thirty two percent है। आपने दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के अकॉर्डिंग भी इसको याद रख लेना है, क्योंकि वैसे भी एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तब कितना था, seventy four point zero four percent, ठीक है, seventy four point zero four percent आपने डेमोग्राफी में पढ़ा होगा। इतना आपको समझ आ गया? ओके जी आ गया। आगे बात करते हैं हम। फिर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा एजुकेशन इंडिकेटर्स में कि जो ड्यूरेशन है हमारे पास सेकेंडरी एजुकेशन का इंडिया में वो कितना है, वो हमारे पास फोर ईयर है, ठीक है। मैं अभी बता किसका रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे एजुकेशन का। फिर आपसे एक चीज़ पूछी जाती है जेंडर पैरिटी इंडेक्स के बारे में, ठीक है। जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ वो आप नोट करते जाएँ सीक्वेंस में। Gender parity index, gender parity index note करें क्या होता है जेंडर पैरिटी इंडेक्स। मैं वही चीज़ें आपको पढ़ाऊँगा जो आपके एग्जाम के काबिल हैं, बाकी इधर कोई ऐसी चीज़ नहीं पढ़ानी जो आपके एग्जाम में आएगी ही नहीं, तो आपका ऐसे ही टाइम वेस्ट होगा, उस चीज़ पे हम नहीं गौर फिक्र करेंगे। जेंडर पैरिटी इंडेक्स क्या है? देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, जब जेंडर पैरिटी इंडेक्स की बात की जाती है, आपने नोटबुक पे इसको नोट कर लिया होगा। जेंडर पैरिटी इंडेक्स क्या होता है? Gender parity index in primary education में is the ratio, ये आपने नोट करना है जेंडर पैरिटी इंडेक्स के बारे में, is the ratio of the number of females, of the number of females. क्या नोट करना है जेंडर पैरिटी इंडेक्स के बारे में? Is the ratio of the number of female student, okay, student जो इनरोल्ड होते हैं, कहाँ पे इनरोल्ड होते हैं? Enrolled at the primary level, okay, enrolled at the primary level, enrolled at the primary level of education. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ primary level of education to the number of male students, to the number of, to the number of, to the number of male students. Last पे आपने ये लिखना है to the number of male students, ठीक है। जो मैंने यहाँ पे बताया, क्या बताया? Gender parity index in primary education is the ratio of the number of female students enrolled at the primary level of education to the number of male students. इतना आपको समझ आ गया? हाँ सर आ गया। आगे आप ये कह रहे होंगे सर इतना क्यों पढ़ा रहे हैं, मैं आपके भले के लिए पढ़ा रहा हूँ कि आपका एग्ज़ाम अच्छा हो जाए, आपको क्वेश्चन आए और आप इजीली कर लें। मुझे पता है बहुत सारे, अ, जो हमारे दोस्त हैं वो फार फ्लंग एरिया से बिलोंग करते होंगे, उनके पास स्टडी मटेरियल नहीं होता, अच्छे से नहीं मिल पाता उनको, उनकी मदद हो जाएगी। मैं अपनी तरफ से ये कोशिश करूँगा कि आपको कोई भी यहाँ पे टॉपिक मिस ना हो जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। ओके, देखें, फिर मैंने कहा कि जो हमारे पास जेंडर पैरिटी इंडेक्स है इसके बारे में मैंने बताया। फिर उसके बाद क्या होता है, on the parameter of gender inequality की जब बात करते हैं, जेंडर इनइक्वलिटी के पैरामीटर पे, जेंडर इनइक्वलिटी क्या होता है ये समझे। जेंडर इनइक्वलिटी, On the parameter of gender inequality, India's gender inequality index जो है जी आई आई बी इसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जेंडर इनइक्वलिटी इंडेक्स, इतना आपको पता होना चाहिए। जी डबल आई वैल्यू जो है वो लगभग इस वक्त इंडिया की 0.490 है इन 2021 में, एंड इज रैंक्ड जो है इंडिया का वो कितना है 122। ठीक है, ये आपको समझ आ गया? ओके सर आ गया। क्या कहा मैंने कि on the parameter of gender inequality India की जो जेंडर इनइक्वलिटी इंडेक्स है जी आई आई वैल्यू है जो वो 0.490 है, 2021 में थी, एंड इज रैंक्ड कितना था इसका 122, यानी 122 था। और हाईएस्ट जेंडर सेक्स, अगर आपसे कोई पूछ लेना हाईएस्ट जेंडर जो हमारे पास इसके जेंडर रेशो है वो कौन सी स्टेट टॉप पे है, Kerala has the highest sex ratio की बात करें, जेंडर आपको पता है ना, मैं जो हमारे पास आ, होते हैं जेंडर का आपको पता है होना ही चाहिए। इसमें केरला जो है वो हाईएस्ट सेक्स रेशो जो हमारे पास थी सेक्स रेशो में, जिसका सेक्स रेशो था दस सौ चौरासी, आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा one zero eight four as per दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के अकॉर्डिंग, एज पर 2011 सेंसस। ओके, ये आपको समझ आ गया जेंडर इनइक्वलिटी के बारे में। और जो हाईएस्ट सेक्स रेशियो स्टेट कौन सी थी, केरला थी। और आपसे अब जहाँ पे एक चीज़ बन सकती है, एक चीज़ और पूछा जाता है आपसे, जेंडर पैरिटी इंडेक्स का पता चल गया। उसके बाद ये होता है कि जो हमारे पास मैंने कहा था हेल्थ इंडिकेटर, हेल्थ इंडिकेटर की बात जब करते हैं उसमें हम लाइफ एक्सपेक्टेंसी को देखते हैं, इन्फेंट मोर्टालिटी रेट को देखते हैं और न्यूट्रिशनल स्टेटस ऑफ इंडिकेटर को देखते हैं। ये आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। देखिए अब हम बात करेंगे, मैंने कहा हेल्थ इंडिकेटर, क्या कहा हेल्थ इंडिकेटर। आप जो ये चीज़ें नोट करोगे ना ये बहुत इंपॉर्टेंट होंगी और आपको समझ आ जाएंगी। जब आप नोट करेंगे फिर लिख के दोबारा मेरी वीडियो को देखेंगे आपको बहुत अच्छे से दिमाग में छप जाएंगी। हेल्थ इंडिकेटर के अंदर क्या होता है कि हेल्थ इंडिकेटर के अंदर हम विजिट करते हैं लाइफ एक्सपेक्टेंसी को, लाइफ एक्सपेक्टेंसी को, लाइफ एक्सपेक्टेंसी लिख लें, ओके, लाइफ एक्सपेक्टेंसी को। जब लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात होती है हम इन्फेंट मोर्टालिटी रेट को भी देखते हैं, न्यूट्रिशनल स्टेटस को भी देखते हैं, लेकिन आपको पूछा जाएगा ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या होती है। देखिए लाइफ एक्सपेक्टेंसी का मतलब होता है number of years a person can expect to live, कितने साल एक इंसान जी सकता है। नंबर ऑफ ईयर्स नोट कर लें, number of years a person, a person can expect to live, ठीक है, कैन एक्सपेक्ट टू लाइफ, उसी को हम लाइफ एक्सपेक्टेंसी कहते हैं कि कितने साल एक शख्स जिंदा रह सकता है, एक्सपेक्ट कर सकता है, उसी को कहते हैं। अब यहाँ पे आपको लाइफ एक्सपेक्टेंसी से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि करंट लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट क्या है इंडिया का, करंट लाइफ एक्सपेक्टेंसी, आप ये सोच लेना, यहाँ से करंट अफेयर के क्वेश्चन भी बनेंगे। करंट लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट जो है हमारे पास इंडिया का क्या है ये आपको पता होना चाहिए। तो करंट लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट जो है फॉर इंडिया के लिए अगर हम बात करें ये लगभग है कितना हमारे पास, अगर आज की बात करें 2024 की बात करें तो ये हमारे पास कुछ 70.62 याद रखना है, ईयर्स है लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट। ओके, समझ आ गया। लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या होता है? Number of years a person can expect to live. और करंट लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट जो है इंडिया का वो seventy point sixty two percent, sixty two year है, सॉरी, ये आपने याद रखना है। यहाँ तक क्लियर हो गया। आगे बात करते हैं। लाइफ एक्सपेक्टेंसी की समझ आ गई। अब आप नोट करें इन्फेंट मोर्टालिटी रेट क्या होता है। आपसे ये क्वेश्चन बनेगा, infant mortality rate, infant mortality rate. जब हम इन्फेंट मोर्टालिटी रेट की बात करते हैं ना, is the number of death, ये क्या होता है? नंबर ऑफ डेथ जो क्या होती हैं, number of deaths per thousand, per thousand live births. क्या कहा मैंने? Number of deaths per thousand live births of children, of children, of children under one year of age, under one year of age, ये आपने नोट करना है, under one year of age. ये इसकी डेफिनेशन है और डायरेक्टली ऐसे ही एग्जाम में पूछा जाता है what is infant mortality rate. Infant mortality rate होता है is the number of deaths जो होती हैं per thousand live births of children under the age of one year, ये आपने याद रखना है। अब आपसे एग्जामिनर एक क्वेश्चन पूछेगा कि इन्फेंट जो हमारे पास मोर्टालिटी रेट है इंडिया का 2024 में वो कितना है, तो 2024 की बात करें इंडिया का अभी जो इन्फेंट मोर्टालिटी रेट है वो 25.794 है। कितना है नोट करें, 25.794। ओके, और ग्रोथ जो है हमारे पास इसकी जो है वो हमारे पास कितनी है, minus three point zero eight percent. दोनों डाटा जो है ये आप यहाँ पे इनको ये फिगर्स को याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट होगा। और यहाँ पे एक क्वेश्चन और बन सकता है, which state has highest infant mortality rate, तो मध्य प्रदेश स्टेट का सबसे ज़्यादा क्या है हमारे पास इन्फेंट मोर्टालिटी रेट है। क्या है? मध्य प्रदेश स्टेट का हाईएस्ट इन्फेंट मोर्टालिटी रेट है। और लोवेस्ट की बात करें तो केरला का है। किसका है? केरला का है। ये चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा, इनको नोट कर ले। बाकी क्वेश्चंस तो हम बहुत जल्दी कर लेंगे, 10 मिनट में 40 क्वेश्चन कर लेंगे, वहाँ सिर्फ आंसर बताने, समझाना कुछ भी नहीं है, मैंने, मैंने टॉपिक को समझाना है अभी, ठीक है। इतना समझ आ गया? ओके सर आ गया। अब बात करेंगे हम किसकी, एक चीज़ याद रखना, एक मैंने कहा यहाँ पे वर्ड नाम लिया था न्यूट्रिशनल स्टेटस इंडिकेटर्स। अब ये न्यूट्रिशनल स्टेटस इंडिकेटर्स जो होते हैं ना, ये यूज टू मेजर करते हैं हेल्थ को और किसको, हेल्थ एंड वेलबींग को, ठीक है। जो वेलबींग होता है एक इंडिविजुअल की हेल्थ और वेलबींग ऑफ इंडिविजुअल को ये मेजर करते हैं। ओके, इतना आपको पता होना चाहिए। और उसके बाद ये पता होना चाहिए it includes childhood wasting. आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हमारे पास, अ, जो, अ, यहाँ पे क्या है न्यूट्रिशनल स्टेटस इंडिकेटर है, इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आती है। एक चाइल्डहुड वेस्टिंग आता है, ये नोट करें, चाइल्डहुड वेस्टिंग। और उसके बाद हमारे पास आता है चाइल्डहुड स्टंटिंग। क्या आता है? Childhood stunting, childhood स्टंटिंग, दो पॉइंट हो गए, ये आपसे सीधा सीधा पूछा जाएगा ऑप्शंस में। और एक हमारे पास होता है एनीमिया इन वुमेन। क्या? एनीमिया। एनीमिया क्या होता है ये आपने आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में, मैं सबका चेक करूंगा। एनीमिया के बारे में आपने बताना है, मैं ज़रूर चेक करूंगा, देखते हैं कौन-कौन इसका आंसर देखता, देता है, ठीक है। और आपको वीडियोस कैसे लगते हैं वो भी आप बता दिया करें, क्योंकि आपका एक लाइक एक कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का सबब होता है। एनीमिया इन वुमेन, ये तीन चीज़ें मैंने बता दी। नेशनल जो nutritional sorry nutritional status indicator के अंदर आती हैं, चाइल्डहुड वेस्टिंग आता है, चाइल्डहुड स्टंटिंग आता है, एनीमिया इन वुमेन आता है। अब बात करेंगे हम इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की। किसकी बात करेंगे? इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की बात करेंगे, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमिक इंडिकेटर करें नोट, यहाँ पे आपको सारा टॉपिक आज कंप्लीट होने वाला है, ठीक है। इकोनॉमिक इंडिकेटर की बात करें तो जो ये इकोनॉमिक इंडिकेटर होते हैं ये एक मैक्रो इकोनॉमिक मेजरमेंट होती है जो यूज़ की जाती है बाय the analyst के थ्रू टू अंडरस्टैंड करने के लिए current, okay, current and future economic जो हमारे पास होते हैं क्या एक्टिविटीज़, करंट और करंट एंड फ्यूचर इकोनॉमिक, ठीक है, इकोनॉमिक एक्टिविटी को एंड अपॉर्चुनिटी को हमारे पास एनालाइज करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। दोबारा से आप वीडियो को पॉज करके सुन के लिख सकते हैं कि इकोनॉमिक इंडिकेटर का काम क्या है। And economic indicator is a macro economic measurement used by analysts to understand current and future जो हमारे पास इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है एंड अपॉर्चुनिटी होती है उनके लिए यूज़ किए जाते हैं। लेकिन इसके अंदर क्या क्या आता है, वो क्या क्या इंडिकेटर्स आते हैं इसके अंदर? Gross domestic product GDP, आपने ये वर्ड बड़ी बार इकोनॉमिक में सुना होगा। जीडीपी क्या है ये? जीडीपी, इसकी फुल एब्रीवेशन क्या होती है मेरे प्यारे दोस्तों? इसकी फुल एब्रीवेशन है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। क्या है? Gross domestic product, okay, gross domestic product. आपसे इसकी अगर कोई, अ, पूछ ले क्या मतलब इसकी स्टेटमेंट पूछ ले कि ये होता क्या है, तो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है टोटल क्या, टोटल मनीटरी और मार्केट वैल्यू। मैंने क्या कहा, टोटल जितनी भी मॉनिटरी होंगी या फिर हमारे पास क्या होंगी, मार्केट वैल्यू होंगी, टोटल मॉनिटरी और market value, okay, of all the finished good, जितनी भी हमारे पास ऑल the finished goods होंगे एंड सर्विसेज होंगी जो produced, of all the finished goods and services produced within a country, जितनी भी हमारे पास जो फिनिश्ड गुड्स होते हैं ना या सर्विसेज जो प्रोड्यूस्ड की जाती हैं एक कंट्री के अंदर या बाउंड्री, उस कंट्री की बाउंड्री के अंदर या बॉर्डर के अंदर एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के अंदर, उसी को हम जीडीपी कहते हैं। क्या कहते हैं? जीडीपी कहते हैं। आप नहीं भूलना, GDP is the total monetary और market value of all the finished goods and services produced within a country boundary in a specific time period. Okay sir, समझ आ गया क्या होता है जीडीपी। करंट जीडीपी रेट आपसे पूछा जाए अगर इंडिया का तो क्या है करंट जीडीपी, ये भी एक करंट अफेयर का क्वेश्चन बन जाएगा। तो ये हमारे पास लगभग अगर अभी की बात करें 6.8% है। ओके, इतना आपको याद रखना है। ये हमारे पास इकोनॉमिक इंडिकेटर में जीडीपी आता है तो आपने इसको समझना है। ओके, बाकी जीडीपी के अंदर रियल जीडीपी और नॉमिनल जीडीपी होते हैं, वो इकोनॉमिक का टॉपिक है, वो हम अभी यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। जब कभी इकोनॉमिक्स पढ़ाई मैंने तो वहाँ पे मैं आपको डिस्कस कर दूंगा। क्लियर। आगे हमारे पास टॉपिक है अनएम्प्लॉयमेंट रेट। क्या है? अनएम्प्लॉयमेंट रेट या फिर अनएम्प्लॉयमेंट इंडिकेटर। चलिए आपसे पूछा जाएगा अनएम्प्लॉयमेंट, जो मैंने आपको लिखवाया था, ये क्या होता है अनएम्प्लॉयमेंट रेट। अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात करें तो इसका मतलब सिंपल ये होता है, is the percentage of labour force. क्या? Is the percentage of, is the percentage of, आप दूसरी तरह परसेंटेज को लिखेंगे, इज़ द परसेंटेज ऑफ हमारे पास labour force, okay, percentage of labour force जो क्या करती है विदाउट ए जॉब, जो जॉब के बगैर होती है, उसी को हम सिंपल वे में क्या कहते हैं। सिंपल सी डेफिनेशन लिखवाई मैंने कि unemployment rate is the percentage of the labour force without a job. Unemployment rate की जब बात की जाएगी, अगर करंटली हम अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात करते हैं इंडिया की, तो यहाँ पे एक सेकंड, यहाँ पे क्या हुआ है कि जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है इंडिया में ये इंक्रीज हुआ है 8% इन फरवरी 2024 में, ये आपने याद रखना है, 8% बढ़ा है, ठीक है, फ्रॉम 6.8% से, 6.8% से इन जनवरी 2024 में, तो ये आपको पता होना चाहिए। लोवेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट कंट्री अगर पू-, बात करें तो लोवेस्ट जो अनएम्प्लॉयमेंट कंट्री है ना दुनिया में, वो हमारे पास कतर आता है, कतर के बाद हमारे पास कंबोडिया आता है, ये कुछ कंट्री है जहाँ पे सबसे कम अनएम्प्लॉयमेंट होती है, नाइजर आता है, तो ये आपने याद रखना है, कभी क्वेश्चन बन भी सकता है। ओके, फिर आपसे यहाँ पे एक क्वेश्चन बन सकता है, देखें आप सोच रहे होंगे सर ये क्या पढ़ा रहे हैं, ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे, टॉपिक्स आप, आपके सामने यहाँ दिया हुआ है, अ, indicator of social development. तो यहाँ पे एक क्वेश्चन बनेगा किसका हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, किस स्टेट का इंडिया में, तो नोट कर ले हरियाणा का है। किसका है? हरियाणा का, ठीक है। अगर हरियाणा की बात करते हैं ना तो यहाँ पे 37.4% ये अनएम्प्लॉयमेंट रेट यहाँ का है। अगर जम्मू कश्मीर का पूछ ले तो जम्मू कश्मीर का अनएम्प्लॉयमेंट रेट है 18.3%। कितना? 18.3% जम्मू कश्मीर का है। नोट करें, इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। उसके बाद एक टॉपिक और आता है हमारे पास per capita income. Per capita income भी इकोनॉमिक इंडिकेटर के अंदर आता है। तो पर कैपिटा इनकम क्या होता है? पर कैपिटा इनकम नोट करें, पर कैपिटा इनकम, ये इंडिकेटर्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। पर कैपिटा इनकम की बात करें तो ये एक मेजर होता है, इज ए मेजर, क्या है ये एक, is a measure of amount of money, measure of amount of money, okay, measure of amount of money earned per person. क्या कहा मैंने? Per capita income is a measure of the amount of money earned per in per person, per person, इतना आपने याद रखना है, earned per person in a nation आप कह सकते हैं, ओके, या फिर आप कह सकते हैं जियोग्राफिकल एरिया में, geographical area in a geographic area, इतना समझ आया? पर कैपिटा इनकम के बारे में आपसे कोई पूछ ले क्या होता है, ये मेजर होता है। मेजर किसका होता है? अमाउंट का, measure of the amount of money का, जो अर्न कौन करता है? पर पर्सन, एक नेशन के अंदर जो पर पर्सन ने कमाया होता है या किसी ज्योग्राफिक रीजन के अंदर, उसी को हम पर कैपिटा इनकम कहते हैं। पर कैपिटा इनकम का मतलब क्या हुआ कि इसका क्या रोल है इसके अंदर, तो ये यूज टू डिटरमाइन, ये डिटरमाइन करता है। क्या यूज टू डिटरमाइन करता है? Used to determine the average, average per person income, ठीक है, एवरेज पर पर्सन जो हमारे पास क्या होगी, इनकम होगी एक एरिया की, उसको ये डिटरमाइन करता है। ओके, एंड टू एवेलुएट करता है, किसको एवेलुएट करता है? एवेलुएट करता है हमारे पास स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को। किसको? स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को। ये भी आपने याद रखना है, एवेलुएट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को ये एवेलुएट करता है and quality of life of the population को, ठीक है। ये आपने याद रखना है कि जो पर कैपिटा इनकम है use to determine the average of per person income, uh, for an area and the and, uh, to evaluate the standard of living and quality of life of the population. तो ये आपने याद रखना है। अगर आपको एक चीज़ यहाँ पे समझ ना आए, आपसे पूछ ले difference between per capita income और एवरेज इनकम में क्या फ़र्क होता है, पर कैपिटा इनकम और पर कैपिटा इनकम में और हमारे पास एवरेज इनकम में क्या डिफरेंस होता है, तो ये भी समझ लें, यहाँ पे हो सकता है कहीं काम आ जाएगा। जो पर कैपिटा इनकम होती है ना, ये जो होती है ये मेजर करती है एवरेज इनकम जो अर्नड होती है per person in a given area के अंदर एक स्पेसिफाइड ईयर में। और जो एवरेज इनकम होती है ना, ये average income is any statistics that describes how much money an individual family household makes. कितना इसमें मनी एक इंडिविजुअल कमा रहा है, कोई फैमिली कमा रही है या फिर हाउस होल्ड, उनकी बात करता है, ठीक है। और ये जो हमारे पास पर कैपिटा इनकम होता है ये कैलकुलेट किस तरह से किया जाता है, बाय डिवाइडिंग करने से द एरिया को, by dividing the area total income by its population के साथ। किससे डिवाइड करते हैं? जो एरिया होता है टोटल इनकम उसकी को बाई इट्स पॉपुलेशन के साथ। तो ये पर कैपिटा इनके केस में किया जाता है और एवरेज के केस में। इतना समझ आ गया? ओके जी, आ गया होगा। आगे हमारा टॉपिक जो है वो है हमारे पास यहाँ पे एक चीज़ आपने ये भी याद रखना है कि जो per capita net national income होती है या फिर एन एन आई इंडिया में है वो अराउंड लगभग वन सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ है इन फाइनेंशियल ईयर 2023 में। कितनी? लगभग वन सेवेंटी थाउजेंड यानी वन सेवेंटी के जो हमारे पास रुपीज़ है फाइनेंशियल ईयर 2023 में। इतना आपने याद रखना है। ये सारे आपके टॉपिक में चीज़ें मेंशनड है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास टॉपिक आ जाता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। क्या आता है? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, बहुत इंपॉर्टेंट है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। मुझे क्यों लग रहा है कि आपको क्वेश्चन जो बनेगा इससे भी बनेगा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स से, और वो इसी में आता है, ठीक है। ह्यूमन इंडेक्स जो हमारे पास डेवलपमेंट इंडेक्स है ना, मैं सिंपल वर्ड्स में बताऊंगा, ज़्यादा मैं आपको परेशान नहीं करना चाहता। ये एक क्या होता है, सिंगल इंडेक्स होता है जो मेजर करता है। इसका एम होता है, क्या एम होता है? एम टू रिकॉर्ड करना, एम टू रिकॉर्ड। लगभग थ्री की डायमेंशंस हैं ह्यूमन डेवलपमेंट की। कितनी? थ्री मेन कीज़ हैं इसकी, थ्री मेन कीज़, उन पे इसका फोकस रहता है, ठीक है। थ्री मेन कीज़ डायमेंशन है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के, और वो क्या क्या है नोट करें।
नोट करें, access to knowledge, access to knowledge, okay sir. उसके बाद क्या है, पहला तो ये हो गया। दूसरा आप लिखें डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, क्या? डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। अभी आपको इसमें एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भी देखना है, डिसेंट, अ, जो हमारे पास डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और लॉन्ग एंड हेल्थी लाइफ। तीसरा क्या है, long and healthy life, long and healthy life, ये आप नोट कर सकते हैं। इतना समझ आ गया। ये जो थ्री इंडिकेटर्स होते हैं ना, ये नेमली इसमें आप इनको इस तरह से भी कह सकते हैं, कई बार एग्जाम में पूछ सकता है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी कह सकते हैं, लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी हो सकता है, या फिर एजुकेशन भी हो सकता है, इसको भी आप कह सकते हैं, एंड पर कैपिटा इनकम भी आता है इसी के अंदर। पहली चीज़, तीन जो डायमेंशन मैंने बताई, access to knowledge, decent and standard of living, long and healthy life, तो ये चीज़ें आपकी इन चीज़ों से रिलेट है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी के साथ रिलेट है, एजुकेशन के साथ, और पर कैपिटा इनकम याद रखना ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के अंदर ही ये चीज़ें आती हैं। पर कैपिटा इनकम ये आपने याद रखना है। पर कैपिटा इनकम मैंने आपको समझा दिया, इंपॉर्टेंट था। थ्री इंडिकेटर्स नेमली जो है हमारे पास, इसके जो क्या है वो क्या है, life expectancy, education and per capita income. किसकी सर? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की सर। इंडिया का रैंक कितना था अभी हमारे पास ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में? 134 था, आउट ऑफ कितने? 193 कंट्रीज में से। याद रखना इंडिया का रैंक कितना था इसमें? 134 था। क्वेश्चन आएगा सीधा सीधा, top country human development index में कौन कौन से थे? स्विट्जरलैंड टॉप पे था। कौन सा था? स्विट्जरलैंड टॉप पे था। इतना आप नोट कर लें, ठीक है। और नेपाल का अगर आपको पूछ ले, नेपाल और, अ, जो पड़ोसी कंट्री होते हैं वो भी पूछ लेता है कई बार। नेपाल का 146 था और पाकिस्तान का 164 था। इतना आपने याद रखना है। अकॉर्डिंग टू, अ, द हिंदू के मुताबिक अगर हम बात करें तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी 2022 की, जो मैंने पहले आपको लाइफ एक्सपेक्टेंसी पढ़ाया था ना, 2022 की एट बर्थ अगर हम बात करें तो वो स्लाइटली इंप्रूव हुई थी फ्रॉम 67.2 ईयर इन 2021 में, यानी 67.2 ईयर्स 2021 में और 67.7 ईयर इन 2022 में। लेकिन 2024 का मैंने ऑलरेडी आपको लिखवा दिया, आपने नोट किया होगा। इतना समझ आ गया? ओके सर, समझ आ गया। फिर हमारे पास एक चीज़ और आती है, हमारे पास ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस भी आता है। हैप्पीनेस इंडेक्स के बारे में आपने सुना होगा ना, ये क्या होता है ये भी आप एक नोट कर लें इसके बारे में। ग्रॉस नेशनल, देखिए आपको टॉपिक तो लेंथ ही लग रहा होगा, आप ज़रूरी नहीं है कि एक ही दिन में ये सारा ख़त्म करें, आपको जब टाइम मिले हाफ हाफ करके पढ़ लेना। लेकिन जो चीज़ें मैं नोट करवा रहा हूँ डियर वंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और मैंने ये जो टॉपिक तैयार करता हूँ ये आपके लिए ही करता हूँ कि आपकी हेल्प हो। तो ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस क्या है? Is a measure of economic and moral progress. क्या है ये? इकोनॉमिक, नोट करें, is a measure of economic and moral progress that the country of Bhutan introduce in 1970। किसने इंट्रोड्यूस किया था? भूटान कंट्री ने इसको सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था, और इसने इसको क्या, अ, कहा कि ये एक मेजर है इकोनॉमिक और मोरल प्रोग्रेस का, that the country of Bhutan introduce in 1970 आगे ही बात करते as an alternative to gross domestic product. कैसे इसको अल्टरनेटिव लिया गया? टू ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट के रिलेटेड के लिया गया। और इसकी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, फोर मेन पिलर है इसके। कितने? फोर मेन पिलर, नोट करें, फोर मेन पिलर्स हैं इसके। क्या क्या? पहला गुड गवर्नेंस। क्या? गुड गवर्नेंस, इनके बेस पे ये, अ, दिया जाता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। गुड गवर्नेंस नोट करें। दूसरा सस्टेनेबल डेवलपमेंट। क्या है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट। आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट से क्वेश्चन दो तीन एग्जाम में आएंगे, मैं आज ही कह देता हूँ। तीसरा यहाँ पे जो हमारे पास preservation of promotion of culture, preservation of pres, दोबारा इधर से लिखवा देता हूँ, प्रिजर्वेशन ऑफ, प्रिजर्वेशन ऑफ, यहाँ मुझे लिखने में प्रॉब्लम हो रही है, preservation of promotion of culture, okay, promotion of culture. उसके बाद आपने नोट करना है हमारे पास यहाँ पे इन्वायरमेंटल कंजर्वेटिज्म या कंजर्वेशन, ठीक है, इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन। क्या कहा? फोर मेन पिलर्स होते हैं। किसके फोर मेन पिलर्स होते हैं? ग्रास नेशनल हैप्पीनेस जो इंडेक्स होता है उसके फोर मेन पिलर्स हैं। गुड गवर्नेंस है, उसके बाद मैंने कहा सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, उसके बाद मैंने कहा preservation of, uh, promotion of culture है, उसके बाद मैंने कहा इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन है। इंडिया का रैंक कितना है हैप्पीनेस इंडेक्स में, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो one of the least happiest country है इंडिया, एक सौ छब्बीस, ओके, one twenty six out of लगभग वन थर्टी सिक्स कंट्री में से इंडिया का रैंक एक सौ छब्बीस है, वन ट्वेंटी सिक्स है दो हज़ार तेईस में। तो ये आपको पता होना चाहिए। ये हमारे पास फॉल, ये हमारे पास आउट करता है, बिहाइंड करता है नेपाल, चाइना, बांग्लादेश से भी, श्रीलंका से भी कम इसका आया है। लेकिन टॉप पे आपसे पूछा जाएगा तो फिनलैंड टॉप पे है। कौन? फिनलैंड। इतना आपको पता चल गया। अब मैं आपको एक चीज़ समझा देता हूँ, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या है। Dear aspirants, sustainable development goals are also a part of indicator of social development. ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए, इनको आपने अच्छे से देखना होगा। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा और आज मैं आपको इनके बारे में बता देता हूँ। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या है? Sustainable development goals is defined as the development that meets the need of जो हमारे पास प्रेजेंट जनरेशन है, without comprising the ability of future generation to meet their own needs. जो हमारे पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स थे, इनको ऐसे डिफाइन किया गया कि ये डेवलपमेंट करेंगे जो मीट करेंगे नीड्स किसकी, प्रेजेंट जनरेशन की, विदाउट किससे कंप्राइज करने, the ability of future generation to meet their own need. देखिए ये किस लिए हमारे पास लाए गए sustainable development goals, to make strong healthy and welfare society. क्या बनाने के लिए? टू मेक स्ट्रॉन्ग हेल्थी और हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग हेल्थी और वेलफेयर सोसाइटी बनाने के लिए इनको लाया गया था। मोस्ट वाइडली एक्सेप्टेड डेफिनेशन जो थी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की, जो क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, तो वो हमारे पास कब लाई गई ये आपको पता होना चाहिए। वाज गिवन बाय, ये दी थी ब्रंटलैंड कमीशन ने। किसने? ब्रंटलैंड, आप लिख सकते हैं ब्रंटलैंड कमीशन ने, ब्रंटलैंड कमीशन ने दी थी in its report our common future. ठीक है, किस रिपोर्ट में? जो उनकी एक रिपोर्ट थी का आवर कॉमन फ्यूचर में, आवर कॉमन फ्यूचर, ओके, कब? लगभग 1987 में, ये ईयर आपने याद रखना है। आपसे अगर एग्जामिनर क्वेश्चन पूछे the most widely accepted definition of sustainable development goal was given by, किसने दी? ब्रंटलैंड कमीशन ने दी in its report our common future में। कब दी? 1987 में दी। इतना पता चल गया? ओके सर, चल गया। फिर डॉक्यूमेंट्री जो, अ, हमारे पास ये थे उनको स्क्रिप्ट किया गया था कहाँ पे, इनको हमारे पास एट द रियो कॉन्फ्रेंस जो फ्यूचर हुई थी we want presented the idea of post 2015 development agenda. ठीक है, अगर हम बात करते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की, तो ये हमारे पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है ये आउटकम है रियो कॉन्फ्रेंस का जो 2012 में हुई थी। किसका? रियो कॉन्फ्रेंस जो हमारे पास 2012 में हुई थी, ये उसका क्या है, ये एक आउटकम है जो कहाँ हेल्ड हुई थी आपसे पूछा जाता है, ये हेल्ड हुई थी रियो डी जेनीरो में। ठीक है, रियो डी जेनीरो जो हमारे पास ब्राज़ील में है, वहाँ पे ये 2012 में रियो कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसके ये हमारे पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जिसका आउटकम है। और sustainable development goals were implements, ये हमारे पास इंप्लीमेंट कब हुए? 2015 में हुए थे, इतना आपको पता होना चाहिए। एंड कम इनटू अफेक्ट कब आए? फर्स्ट जनवरी हमारे पास 2016 में आए थे, ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपने पहले पढ़ा है तो आपकी रिवीजन हो जाएगी। टोटल टारगेट इसके अंदर कितने थे? टोटल टारगेट इसके अंदर 169 थे, 169 टारगेट थे। और एसडीजी की बात करें, will adopt by leaders at UN headquarter, इनको जो हमारे पास अडॉप्ट किया गया था यूएन हेडक्वार्टर में न्यूयॉर्क सिटी में। कहाँ पे? न्यूयॉर्क सिटी में, ये आपको याद होना चाहिए। ओके, फिर अगर हम बात करते हैं एस डी जी एस यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की, इनको किस नाम से जाना जाता है? एजेंडा, हमारे पास एजेंडा 2030 यानी 2030 के नाम से भी जाना जाता है, एंड ट्रांसफॉर्मिंग अवर वर्ल्ड के नाम से भी जाना जाता है, एंड ट्रांसफॉर्मिंग अवर वर्ल्ड, इतना पॉइंट आपने याद रखना है, and transforming our world. Okay, इतना समझ आया? आ गया सर। आगे बात करते हैं। इसमें आपको एक चीज़ और पता होनी चाहिए, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उनकी तो हम बात करेंगे, एक यूएन मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स भी होते थे, तो हमारे पास अगर उनकी बात की जाए उसमें 21 टारगेट्स थे। उसमें कितने टारगेट्स थे? 21 टारगेट्स, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और वर देयर इज़ एन, जो हमारे पास ये 21 टारगेट्स जो थे ये total in millennium development goal में थे। यूएन मिलेनियम जो डेवलपमेंट गोल थे ये साइंड कब हुए थे? ये सितंबर 2000 में हुए थे। कब हुए थे? सितंबर 2000 में हुए थे, जो हमारे पास मिलेनियम डेवलपमेंट गोल है। अगर इसके बारे में आपसे एग्जामिनर पूछ लेता है। यहाँ तक समझ आया?
फिर आपको एक चीज़ ये पता होनी चाहिए, टोटल जो हमारे पास लगभग 193 कंट्रीज़ ने साइन किया था इनको, टोटल कितने, टोटल 193 कंट्रीज़ ने। ये इसी में टॉपिक है, आपको बाकी कहीं किसी ने शायद डिटेल में पढ़ाया है या नहीं पढ़ाया है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इसमें सबसे इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो ये हमारे पास टोटल 193 कंट्रीज़ थे जिनने इसको साइन किया था सितंबर 2015 में, सितंबर 2015 में, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं एमडीजीआई की, इसका मतलब था कि इराडिकेट करना एक्सट्रीम पॉवर्टी को एंड हंगर को, जो यूएन ने डिफाइन किया था गोल पॉवर्टी रेट लगभग कितना डॉलर 1.25 पर डे, ठीक है, एक डे का 1.25, ये आपने याद रखना है। और इसमें एक चीज़ याद रखना है, जो पैराग्राफ 59 है उसका वो आउटलाइन करता है 70, जो हमारे पास 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं एंड द एसोसिएटेड 169 टारगेट्स, ठीक है, एंड 232 इसके अंदर इंडिकेटर्स हैं। कितने इंडिकेटर्स हैं? 232 इंडिकेटर्स हैं। और एजेंडा 2030 जो है ऑन ट्रांसफॉर्मिंग अवर वर्ल्ड, इसके अंदर 92 पैराग्राफ्स हैं। कितने पैराग्राफ्स हैं? 92 पैराग्राफ्स हैं। इतना पता चल गया? ओके, चल गया होगा। डियर एस्पायरेंट्स, फिर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है जो बहुत बार मैंने देखा है एग्जाम में कि स्टेट्स एंड यूटीज़ को क्लासीफाइड किया जाता है based on their S D G India index score के अकॉर्डिंग। तो आपने नोट करना है, एक होती है उसमें एस्पायरेंट, सबसे पहले एस्पायरेंट होता है, फिर हमारे पास एक परफॉर्मर होता है, ठीक है, उसके बाद हमारे पास एक होती है फ्रंट रनर, ओके, उसके बाद हमारे पास क्या होती है फ्रंट रनर के बाद, ये फ्रंट रनर है, उसके बाद अचीवर होता है, ठीक है, अचीवर। अब यहाँ से आपको क्वेश्चन क्या बनता है कि एस्पायरेंट किस कैटेगरी में फॉल करता है जो 0 से 49 की बीच में स्कोर करती है। परफॉर्मर वो होती है जो 49 से 65 के बीच में स्कोर करती है। और फ्रंट रनर कौन से होते हैं जो 65 के बीच में अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को पूरा करती हैं, स्टेट्स या यूटीज़। फिर अचीवर जो होती है वो हमारे पास 100% जो कंप्लीट कर लेती है। ये नोट करना, एस्पायरेंट 0 से 49 की कैटेगरी में जो आती हैं, यानी कि जो अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को पूरा कर लेती हैं, जितने मतलब वो पूरा नहीं कर लेती, जो 0 टू उनवंजा परसेंट में आती हैं, 49 के परसेंट के बीच में वो एस्पायरेंट होती हैं, जो परफॉर्मर 49 से 65 के बीच में आती हैं, फ्रंट रनर 65 से 99 के बीच में आती हैं और अचीवर 100% के बीच में आती है। इतना आपको पता होना चाहिए। ओके, अब आपको मैं ये बता दूँ कि यूएन जो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स थे वो कितने थे टोटल, वो हमारे पास 8 थे, टोटल 8 थे। उसमें सबसे पहला था इरेडिकेट करना एक्सट्रीम पॉवर्टी एंड हंगर को। पहले में बात किसकी की गई थी, पॉवर्टी की और हंगर की, उसको ख़त्म करना, ये आप शॉर्ट शॉर्ट में लिख सकते हैं। और उसके बाद था दूसरा जो इसमें था वो अचीव करना था यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन को। दूसरा हमारे पास प्राइमरी एजुकेशन के रिलेटेड था, किसके रिलेटेड था, प्राइमरी एजुकेशन के रिलेटेड। तीसरा हमारे पास किसके किसके लिए था? जेंडर इक्वलिटी के लिए। किसके लिए? जेंडर इक्वलिटी के लिए था। मैं मिलेनियम डेवलपमेंट गोल की बात कर रहा हूँ, जो हमारे पास कितने थे? एट थे। फोर्थ वन था हमारे पास reduce child mortality, child mortality को रिड्यूस करना। क्या करना? चाइल्ड मोर्टालिटी को रिड्यूस करना। उसके बाद जो हमारे पास पांचवा था, पांचवा था इंप्रूव मैटरनल हेल्थ को इम्प्रूव करना। मैटरनल हेल्थ को इम्प्रूव करना, ये डेवलपमेंट मिलेनियम डेवलपमेंट गोल फाइव में आता है, ये आपने याद रखना, एग्जामिनर पूछ लेता है। सिक्स में था हमारे पास कम्बैट करना, एच आई वी से लड़ना, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है ये किस में है, कौन सा है, H I V AIDS malaria से हमारे पास कम्बैट करना, ये हमारे पास या किसी और डिजीज़ से, ये गोल नंबर सिक्स था यूनियन जो हमारे पास यूएन मिलेनियम डेवलपमेंट गोल था। फिर उसके बाद हमारे पास सातवां था, सातवें में आता है हमारे पास इंश्योर इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, ओके। उसके बाद हमारे पास था आठवां, सातवां समझ आया किसके लिए था? इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी के लिए। आठवां था हमारे पास ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर डेवलपमेंट के लिए। अब ये याद रखना है कि 2023 में जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है वो आपको मैंने बता दिया, नहीं बताया सॉरी, हंगर इंडेक्स में 111 है हमारे पास इंडिया का रैंक आउट ऑफ 125 कंट्रीज़ में से, ये आपने याद रखना है, या 112 है, देखना क्या है 112 या 111 होगा। फिर केरला जो है अचीव, इसने जो केरला स्टेट है इसने अचीव किया first rank in S D G index with the score of 70 score है इसका, ठीक है। और जम्मू एंड कश्मीर रैंक करती है सिक्स पोजीशन पे, इनका जो composite S S D G score है वो 66 है जे एंड के का, ठीक है। और ये किस कैटेगरी में आती है मैंने आपको बता दिया था, परफॉर्मर कौन से होते हैं, फ्रंट रनर कौन से होते हैं। तो सिक्सटी जो सिक्स है वो हमारे पास कैटेगरी परफॉर्मर की आती है, और ये आपने याद रख, सॉरी फ्रंट रनर में जे एंड के आता है, क्योंकि सिक्सटी फाइव से नाइन्टी नाइन के बीच में हमारे पास फ्रंट रनर आते हैं, और फिर हमारे पास केरला भी फ्रंट रनर में ही आता है, ओके। तो एस डी जी जो नेशनल इंडिकेटर हमारे पास फ्रेमवर्क प्रोग्रेस है, ये रिपोर्ट का हमारे पास लगभग हर साल दी जाती है नाइनटीन जून को, ट्वेंटी नाइन जून को, ट्वेंटी नाइन जून को। तो इतना आपको समझ आ गया, यहाँ तक आ गया होगा, ओके। फिर आपको एक बात और याद रखनी है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा टॉप कंट्री कौन सा है, फिनलैंड और स्विट्ज़रलैंड। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड। फिनलैंड की बात करें अगर हम, फिनलैंड और उसके बाद स्वीडन की बात करें और उसके बाद हम डेनमार्क की बात करें, ये टॉप कंट्री हैं हमारे पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में, टॉप रैंक किया है इन्होंने। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं इंडिया का, मैंने आपको बता दिया वन ट्वेल्व है, ठीक है, एक सौ बारह है। और अगर हम बात करते हैं केरला वो टॉप पे, ये मैंने बता दिया आपको। उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पे जो हमारे पास ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल होते हैं, ये टोटल कितने होते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। ये हमारे पास टोटल ये हमारे पास सत्रह है, आप नोट कर सकते हैं शॉर्ट वे में। यहाँ पे सबसे पहला है नो पॉवर्टी, पहला क्या है? नो पॉवर्टी, ओके नोट करें, पूछा जाएगा पहला किसके रिलेटेड है, पहला नो पॉवर्टी के रिलेटेड, दूसरा जीरो हंगर के रिलेटेड, दूसरा किसके रिलेटेड है? जीरो हंगर के रिलेटेड, तीसरा किसके रिलेटेड है? तीसरा हमारे पास गुड हेल्थ और हमारे पास यहाँ पे आप याद रख सकते हैं एंड वेल बीइंग के लिए है, वेल बीइंग के लिए है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं फोर्थ वन क्वालिटी एजुकेशन के लिए है, किसके लिए है? क्वालिटी एजुकेशन के लिए, क्वालिटी एजुकेशन फोर्थ वन है। उसके बाद फिफ्थ वन क्या है? फिफ्थ वन हमारे पास है यहाँ पे जेंडर इक्वलिटी, जेंडर इक्वलिटी में हमारे पास आता है फिफ्थ नंबर पे gender equality. Okay, gender equality fifth आ गया। सिक्स्थ हमारे पास है clean water, clean water note करें फिर एमसीक्यूज डिस्कस करते हैं, and sanitation, clean water and sanitation है। ओके, उसके बाद अगर हम बात करते हैं हमारे पास सातवें नंबर पे अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी। क्या अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी आप नोट कर सकते हैं, अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी। फिर हमारे पास आ जाता है आठवें नंबर पे डिसेंट, डिसेंट वर्क और इकोनॉमिक ग्रोथ। ठीक है, डिसेंट वर्क और इकोनॉमिक ग्रोथ ये आता है आठवें नंबर पे। नौवें नंबर पे हमारे पास आता है इंडस्ट्री इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। क्या आता है इंडस्ट्री के बारे में, इंडस्ट्री जो हमारे पास इनोवेशन है, पूरा नोट किया करें जो मैं मुंह से बोलता हूँ, इंडस्ट्री इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर। दसवें नंबर पे आता है हमारे पास रिड्यूस्ड इनइक्वालिटीज़। क्या आता है? रिड्यूस्ड इनइक्वालिटीज़। ओके, ये दसवें नंबर पे आता है। ग्यारहवां हमारे पास है सस्टेनेबल सिटीज़ एंड जो हमारे पास, अ, क्या आती हैं, कम्युनिटीज़। तो सस्टेनेबल सिटीज़ हमारे पास अलेवेंथ में आता है। फिर उसके बाद ट्वेल्थ नंबर पे आता है रिस्पॉन्सिबल कंसम्पशन एंड प्रोडक्शन। क्या आता है? Responsible consumption and production. Okay, responsible जो हमारे पास कंसम्पशन और प्रोडक्शन है वो ट्वेल्थ में आता है। थर्टीन में आता है क्लाइमेट एक्शन। क्या आता है? क्लाइमेट एक्शन, ये आपने याद रखना है। उसके बाद हमारे पास फोर्टीन नंबर पे आता है हमारे पास life below water. Life below water fourteen number पे आता है। लाइफ बिलो वाटर चौदहवां गोल है हमारे पास। ये आपको याद होने चाहिए कि फोर्टीन नंबर का लाइफ बिलो वाटर है, फिफ्टीन नंबर का लाइफ ऑन लैंड है, लाइफ ऑन लैंड, ये आपने याद रखना है। ओके, और, अ, हमारे पास सिक्सटीन नंबर का क्या है, हमारे पास सिक्सटीन नंबर का, एक सेकेंड, सिक्सटीन नंबर पे आता है peace justice and strong institutions. ठीक है, पीस जस्टिस के बारे में सिक्सटीन में दिया गया है, ये आपने याद रखना है, peace justice and strong institutions. और सेवनटीन नंबर पे आता है partnerships for the goals. Partnerships for the goal हमारे पास लास्ट वन है, पार्टनरशिप्स जो हमारे पास फॉर द गोल्स ये सेवनटीन है। ठीक है, partnerships for the goals. Okay, एक चीज़ मैं बताना भूल गया आपको कि जो हंगर इंडेक्स होता है इंडिया में, अ, ये हमारे पास इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है? नीति आयोग बॉडी है। कौन सी? नीति आयोग। आपने बताना है ये कौन सी बॉडी है। नीति आयोग के बारे में आपने चार पॉइंट लिखने हैं कमेंट बॉक्स में, देखते हैं आप कितने मेहनती हैं, कौन लिखता है। नीति आयोग जो है रिस्पॉन्सिबल है for coordinating the S D G S in India. NITI Aayog के वाइस चेयर चेयरमैन का नाम भी आपने लिखना है, तो इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। एक पॉइंट आपने ये भी याद रखना है कि गोल नंबर जो सेवन था ना हमारे पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का, उसमें हमारे पास अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी आता है और जे एंड के एंड लद्दाख ने इसमें टॉप किया था दो हज़ार बीस इक्कीस में, तो ये आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और गोल नंबर ट्वेल्व में भी रिस्पॉन्सिबल कंजम्पशन एंड प्रोडक्शन में त्रिपुरा, जम्मू कश्मीर, लद्दाख ने टॉप किया था, ये भी आपने याद रखना है दो हज़ार इक्कीस में। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि एक कंट्री का नाम याद रखना है Ghana, G H A N A, Ghana country जो है, G H A N A Ghana. Ghana was first to achieve the goal of having extreme poverty के एक्सट्रीम पॉवर्टी के लिए सबसे पहला कंट्री जिसने ये अचीव किया था गोल, वो गाना था। ओके, अब हम डिस्कस करेंगे एमसीक्यूज पे चलते हैं।
चलिए जी, अब हम MCQs को डिस्कस करते हैं। तो इम-, अ, अच्छा, पहला क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था ना, what does H D I stands for in the context of human development, तो मैंने कहा था ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स होता है ये, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं, अच्छा ये इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स एंड डाइसिस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ग्लोबल जेंडर गैप जो रिपोर्ट होती है इसको पब्लिश कौन करता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम करता है। ये एग्जाम में क्वेश्चन बना हुआ है, JKSSB ने भी पूछा हुआ है। एनर्जी ट्रांस, ट्रांजिशन इंडेक्स को कौन, अ, पब्लिश करता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम करता है। ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स 2023 को किसने किया, international institute for management development index ने किया। उसके बाद ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को, अ, 2022 को किसने किया था, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 को किसने किया था, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन ने पब्लिश किया था। फिर लॉजिस्टिक्स परफॉर्मेंस इंडेक्स को वर्ल्ड बैंक, बैंक ने यहाँ पे पब्लिश किया था। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 किसने दी थी, United Nation sustainable development solution network ने। देखा, मैंने आपको समझाया था ना अभी। पब्लिकेशन ऑफ साइंटिफिक पेपर किसने दी, नेशनल साइंस फाउंडेशन ने पब्लिश किया था। इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स किसने पब्लिश किया, यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स ने। और ग्लोबल पेंशन इंडेक्स जो हमारे पास मेर्सर सी एफ एस ने किया था, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया the World Bank, the World Bank provides the most comprehensive data on social indicators of development and you can also find many special social indicators of development within the United Nation dash goals, sustainable development goals, efficiency goals, uh, stability goals, all of these. तो इस क्वेश्चन का आंसर है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। ओके, जो वर्ल्ड बैंक ने प्रोवाइड किया most comprehensive data on the social indicators of development पे, and you can also find many specific social indicators of development within the United Nations sustainable development goals इसमें आता है फिल इन दी ब्लैंक्स में। अगला क्वेश्चन डियर वंस आपसे पूछा गया the United Nations has 13 target and dash indicators for health and development. कि यूनाइटेड नेशन के सेवन थर्टीन टारगेट हैं और कितने इंडिकेटर्स हैं हेल्थ और डेवलपमेंट के लिए, 10 है, 20 है, 24 है, 28 है। तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है 28। क्या है, 28। कि जो यूनाइटेड नेशन है इसके 13 टारगेट्स हैं और इंडिकेटर्स हैं 28 इंडिकेटर्स हैं हेल्थ और डेवलपमेंट के लिए। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा गया डियर वंस यहाँ पे, what percentage of all child under 5 deaths are related to poor nutrition, के हमारे पास जिनकी एज 5 साल से कम कम होती है, जो डेथ के लिए डेथ होती है जिनकी रिलेटेड टू पोर न्यूट्रिशन से, वो कितने परसेंट है, 75%, 45%, 35%, 25%। तो याद रखना डियर वंस इस क्वेश्चन का आंसर है 45%। याद रखना इंपॉर्टेंट है। Malnutrition children particularly those with severe acute malnutrition have a high risk of death from common childhood illness such as diarrhoea, pneumonia and malaria. Nutrition related factors contribute to about 45% of death in children under 5 year of age. आपसे पूछा जाएगा कि न्यूट्रिशनल बेस्ड जो इंडिकेटर हैं उसमें कितने कंट्रीब्यूट करते हैं, 45% ऑफ डेथ हैं अंडर 5 ईयर ऑफ एज में चिल्ड्रन की होती है, ठीक है। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा गया हमारे पास यहाँ पे what is the administrative authority controlling juvenile justice board. जो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है जो कंट्रोल करती है जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड को, वो कौन सी है, पुलिस डिपार्टमेंट है, जुडिशनल डिपार्टमेंट है, प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट है, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number D, social welfare department जो है ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है जो कंट्रोल करती है जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड को। ओके, उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया which of the following committee has been set up in India for identification of BPL families in urban areas, Tendulkar committee, Saxena committee, Lakdawala committee या फिर हाशिम कमेटी। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना। इस क्वेश्चन का आंसर है option number D, Hashim committee जो है ये has been set up in India for identification of BPL families in urban areas. Okay, उसके बाद अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे human right watch HRW was initially known as, पहले ये किस नाम से जाना जाता था? Helsinki watch, human right initiative, human right cell, human right time. तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number A, Helsinki watch के नाम से ये जाना जाता था, ह्यूमन राइट वॉच। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया फाउंडर ऑफ ब्रह्म समाज वाज। आप कहते होंगे सर ये क्वेश्चन क्यों लाया, लेकिन ये भी इससे एसोसिएट है। राजा राममोहन राय, दयानंद सरस्वती, विवेकानंदा या विद्यासागर। तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राजा राममोहन राय जो है ये ब्रह्म समाज से रिलेट करते थे। ओके, फाउंडर थे इसके। उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया आपसे widow remarriage act was enacted in 1856 with the major efforts of Gopal Hari Deshmukh, Bhandarkar या फिर ज्योति राय फुले या फिर विद्यासागर, ईश्वर चंद्रा विद्यासागर इनका पूरा नाम है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है, ईश्वर चंद्रा विद्यासागर जो है इनने रीमैरिज एक्ट को इनेक्ट किया था 1856 में with the major efforts of किसके थी, ये हमारे पास ईश्वर चंद्रा विद्यासागर का इसमें बहुत बड़ा मेन रोल था। ओके, ये आपने याद रखना है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चंस की। Civil society index is proposed by के सिविल सोसाइटी इंडेक्स को कौन प्रपोज करता है, C I V I C U S या यू एन ओ या फिर आई एम एफ या फिर यू एन डी पी। तो इससे हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है, C I V I C U S जो है ये हमारे पास इसको प्रपोज करता है सिविल सोसाइटी इंडेक्स को। ये आपने फुल एब्रीवेशन लिख लेनी है, ठीक है, ढूंढ के। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया आपसे यहाँ पे world summit for social development held in which year, के जो वर्ल्ड समिट हुई थी सोशल डेवलपमेंट के लिए ये किस साल हुई थी, 1948 में, 1995 में, 1986 में, 1902 में। तो सोशल डेवलपमेंट के लिए जो वर्ल्ड समिट हुई थी ये 1995 में हुई थी, आपने इसको याद रखना है। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया, who is the father of human development report. Father कौन है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के, हमने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया इसको। तो हमारे पास महबूबुल हक है, मुजीबुर रहमान है, संजय शर्मा है, नन ऑफ दीज। तो इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए, महबूबुल हक जो है फादर हैं ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के। ओके, उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पे, क्वेश्चन पूछा गया आपसे the human development index H D I is calculated based on which three key dimensions. कौन से तीन मेन की डायमेंशंस हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के, education, income and infrastructure, income, education and health, health, infrastructure and employment, environment, education and income. तो मैंने आपको पढ़ाया था इनकम, एजुकेशन एंड हेल्थ जो है इसके मेन तीन की डायमेंशन है, ये आपको पता होने चाहिए। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया the concept of sense capability capability approach emphasizes, ये किस पे एम्फेसाइज करती है, किसको एम्फेसाइज करती है sense capability approach, enhancing people opportunities to achieve their own goals and objectives, या economic growth as the primary goal of development, या फिर resources redistribution to achieve equality, या फिर government control over the economy. तो इस क्वेश्चन का आंसर है enhancing people opportunity to achieve their goal own goal and objectives जो है ये concept of sense capability approach का है, ठीक है।
उसके बाद बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया सोशल डेवलपमेंट प्राइमरीली फोकस किस पे करता है, इकोनॉमिक ग्रोथ एंड प्रोडक्टिविटी पे, the well being and quality of life of individuals and communities पे, या फिर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी एंड गवर्नेंस पे, या टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट पे। तो आपको ये पता होना चाहिए the well being and quality of life of individual and communities, मैंने आपको बताया था जब पढ़ाया था, तो well being and quality of life of individuals and communities पे ये हमारे पास फोकस करता है। मैंने आपको अच्छे से टॉपिक क्लियर करवा दिया, सारे इंडिकेटर्स बता दिए, अब आपको कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया the United Nation Development Programme UNDP publish which important report related to human development, World Economic Outlook, World, uh, World Development Report, Human Development Report, World Trade Report. तो याद रखना the United Nation Development Programme UNDP publish human development report related to human development. तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे यहाँ पे gender development index measures gender disparities in human development based on which indicators, life expectancy, education and income, employment, education, infrastructure, income, health and education, employment, income and health care access. तो याद रखना यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया था, जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स पूछा गया है, ये मेजर करता है जेंडर डिस्पैरिटीज। तो ये किस बेस पे, life expectancy, education and income के बेस पे, ठीक है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी बता दिया, एजुकेशन भी बता दिया अब मैंने आपको, और पर कैपिटा इनकम के बारे में भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। सारे क्वेश्चन उसी के रिलेटेड हैं। यहाँ पे इंक्लूसिव ग्रोथ जो है ये एम्फेसाइज करती है ग्रोथ that benefits, किसको बेनिफिट देती है, all sector of economic equally, only the wealthy class, the government and public institutions, या फिर all segment of population particularly the marginalised and vulnerable. तो याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो इंक्लूसिव ग्रोथ है ये एम्फेसाइज करती है growth that benefits all segments of population particularly the marginalised and vulnerable. Okay, जितने भी हमारे पास जो सेगमेंट्स हैं पॉपुलेशन के, खास करके जितने भी मार्जिनलाइज्ड और वुलनरेबल लोग आते हैं, जो सोसाइटी आती है, तो उसके लिए ये हमारे पास इंक्लूसिव ग्रोथ उस पर एम्फेसाइज उसको करती है। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, सोशल इनइक्वलिटी रेफर्स टू, इसका, अ, सोशल इनइक्वलिटी किसको रेफर करती है, ऑप्शन दिए गए unequal distribution of resources and opportunities in society, या promotion of equal opportunities for all individuals, या a system where everyone has the same income and assets, the absence of social hierarchies. तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number A, the unequal distribution of resources and opportunities in society, social inequality इसको रेफर करती है। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया यहाँ पे the term human capital refers to, जो हमारे पास ह्यूमन कैपिटल है ये किसको रेफर करती है, skill, knowledge and abilities that individual possesses which can contribute to their economic productivity, या the financial asset and wealth of an individual. Option C है आपके सामने the social network and relationships that can individual has, या physical health of an individual. तो जो ह्यूमन कैपिटल है ये रेफर करती है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि skill, knowledge and abilities that individual possesses which can contribute to their economic productivity. Okay, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया inter generational mobility refers to, ये किसको रेफर करती है, movement of individual from one region to another, the movement of individual within a single generation, the movement of individual between different socio economic levels across generations, या फिर upward mobility of skilled professionals. तो जो इंटर जनरेशनल मोबिलिटी है ये रेफर करती है ऑप्शन नंबर सी को, यानी कि the movement of individuals between different socio economic levels across generation. Okay, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया social safety nets are design to, ये किसके लिए डिजाइन किए गए हैं? Provide financial assistance and support to vulnerable individual of families during the times of need, या फैसिलिटीज जो हमारे पास फैसिलिटेट इंटरनेशनल ट्रेड एग्रीमेंट, या promote entrepreneurship and innovation, support military personnel and defence initiatives. तो याद रखना जो सोशल सेफ्टी नेट्स हैं ये डिजाइन किए गए हैं provide financial assistance and support to vulnerable individuals और families during times of need. Okay, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया डियर एस्पायरेंट्स, यहाँ पे youth unemployment is a significant challenge in many countries, what does it refer to? Proportion of the youth population that is actively, uh, actively जो seeking employment and is unable to find jobs, the number of youth who are not interested in employment, या the percentage of youth in education and training programmes, the number of youth engage in par part time jobs. तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो यूथ अनएम्प्लॉयमेंट है ये एक सिग्निफिकेंट चैलेंज है मैनी कंट्रीज में, तो ये रेफर करता है the proportion of the youth population that is actively seeking employment and is unable to find jobs. तो ये स्टेटमेंट इसके लिए करेक्ट है। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया food security is achieved when, ये कब अचीव्ड की जाती है? A nation produce enough food to meet its population nutritional needs, या food is equally distributed among all citizens, a country export surplus food to other nations, या गवर्नमेंट कंट्रोल फूड प्राइसेस। तो इस क्वेश्चन का आंसर है ए, हमारे पास फूड सिक्योरिटी अचीव करती है कब, कब होती है? जब एक नेशन प्रोड्यूस करता है enough food to meet its population nutritional needs. Okay, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया यहाँ पे, the poverty line is defined as, poverty line को कैसे डिफाइन करेंगे? The income level below which an individual और family considered to be living in poverty, the average income of population, the maximum income level a person can achieve, the minimum wage set by the government. तो इस क्वेश्चन का आंसर है the income level below which an individual और family is considered to be living in poverty. Okay, option number A इसका करेक्ट आंसर है। देखें अगर कोई नया है हमारे चैनल पे और उसने हमारा व्हाट्सएप ग्रुप नहीं ज्वाइन किया हुआ, इस नंबर पे आप मैसेज करना और आपको ऐड कर दिया जाएगा। पीडीएफ आपको मिलती रहती है लेक्चर की, लेकिन यहाँ पे लेक्चर देखने का ये फ़ायदा है कि जो चीज़ें मैं यहाँ बताता हूँ वो आपको पीडीएफ में पूरी नहीं मिलेंगी, इसलिए लेक्चर पूरा देखा करें, आपको फ़ायदा होगा। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इतनी मेहनत से हम यहाँ पे लेक्चर लाते हैं, फिर भी आप ना इनको गेन करें, इनका फ़ायदा ना लें तो फिर आप क्या करेंगे। अगले क्वेश्चन की बात करें, Community development is a process that involves empowering and mobilizing communities to take collective actions and generate solutions to common problems, outsourcing development projects to private corporations, implementing top-down policies without community involvement, reducing community involvement in decision-making process. तो इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास Community development is a process that involves empowering and mobilizing communities to take collective action and generate solution to common problems. Okay, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया? अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है Child mortality rate refers to, मैंने आपको पढ़ा दिया था क्या होता है, the number of children born each year per thousand people in a given population, the number of children who die before the fifth, uh, birthday per thousand live births, the number of children enrolled in primary education per thousand live birth, the number of children in a family per thousand households. तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number B, the number of children who dies before their fifth birthday per thousand live birth. तो मैंने कहा था विद इन वन ईयर भी हम कह सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे पूछा गया the education index in the human development index is based on, किस पे बेस्ड करता है ये? Gross enrolment ratio, uh, in primary education, adult literacy rate and combined gross enrolment ratio for primary, secondary and tertiary education, quality of text, uh, books and teaching methods या enrolment in secondary and tertiary education. तो याद रखना इसका ऑप्शन आंसर नंबर बी है। The education index in human development index is based on adult literacy rate and combined gross, uh, enrolment, uh, ratio for primary, secondary and tertiary education. Okay, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया सोशल एक्सक्लूजन रेफर्स टू, ये किसको रेफर करती है? Process of including individuals in social and economic activities, the process of excluding individuals और groups from participating fully in a society, या voluntarily withdraw, withdrawal of individual from social interactions, the process of promoting social diversity. तो सोशल एक्सक्लूजन रेफर करती है ऑप्शन नंबर बी, यानी the process of excluding individuals और groups from participating fully in society. Option number B इसका करेक्ट आंसर है सोशल एक्सक्लूजन के बारे में। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया the term inclusive education refers to, ये किसको रेफर करती है? Providing education to select individual based on merit, education that, um, caters to the need of all students regardless of their abilities or disabilities, specialized education for gifted students, vocational education for specific job roles. तो जो टर्म इंक्लूसिव एजुकेशन है ये रेफर करती है ऑप्शन नंबर बी को, education that caters to the needs of all students regardless of their abilities और डिसेबिलिटीज। इतना आपको पता होना चाहिए। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया social cohesion refers to the extent to which members of a society work together and feel a sense of belonging, the separation of different social groups, the development of social hierarchies, the elimination of social norms. तो इस क्वेश्चन का आंसर है the extent to which members of a society work together and feel a sense of belonging. तो सोशल कोहेंशन रेफर इसको करता है। ठीक है, देखें आप में से कुछ एस्पायरेंट्स मैसेज कर रहे थे कि आप सर करंट अफेयर पे मैराथन सेशन लाएँ या फिर उसको डेली, आ, हाफ कर करके 20-20 या 30-30 मिनट का लाएँ, तो मैं कोशिश करूंगा लाने की। आप चैनल पे बने रहना, हम सब कुछ ये सारा सिलेबस आपका अच्छे से कवर करेंगे। हम दोबारा से एमसीक्यू लाएंगे। यहाँ पे पता क्या करना है, पहले आपका सिलेबस कवर करना है, फिर हम आपके लिए मॉक टेस्ट भी प्रिपेयर करेंगे अच्छे से, ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छे से कंटिन्यू रहे। हम आपके लिए बहुत कुछ करेंगे इंशाल्लाह। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Humanitarian aid typically refers to assistance provided to people affected by natural disasters, conflict और अदर इमरजेंसीज, या फिर पीपल इन जो हमारे पास developed countries, government organisation, military personnel. तो जो हमारे पास ह्यूमैनिटेरियन एड होती है टिपिकली रेफर्स करती है to assistance provided to people affected by natural disasters, conflicts और अदर इमरजेंसीज। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना।
ठीक है, अब मैं थोड़ा फास्ट इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि अब मैंने भी एक घंटे से ऊपर बोले जा रहा हूँ, तो थोड़ा अब प्रॉब्लम हो रही है, हेल्थ भी थोड़ी ठीक नहीं है, तो उस वजह से। What are the major factor responsible for influencing the social development? कौन से मेजर फैक्टर हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं इन्फ्लुएंसिंग करने के लिए सोशल डेवलपमेंट को? Economic development, social, environmental element, physical element, all of these. तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको शुरू में डिस्कस की थी, इसका आंसर ऑल ऑफ these आता है। तो economic element, social environment elements, physical elements, ये सारे के सारे इसके रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन है which one of these is not an indicator of social development? कौन सा इनमें से इंडिकेटर नहीं है सोशल डेवलपमेंट का? लॉन्गिटिविटी या फिर लिटरेसी, क्लीन इन्वायरमेंट या इंडस्ट्रियलाइजेशन। तो याद रखना इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है ये एक इंडिकेटर नहीं है सोशल डेवलपमेंट का, ये आपको पता होना चाहिए। ओके जी, ये अगला क्वेश्चन हमारे पास है millennium development goal were a set of goals set by United Nation with a deadline of 2010, 2015, 2020, 2025। तो इस क्वेश्चन का आंसर है 2015, क्योंकि उसके बाद आपको पता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो हमारे पास 17 आ गए थे, मिलेनियम के बारे में मैंने बताया 8 थे, तो सब आपको पता चल गया है, डिटेल में मैंने आपको बता दिया। उसके बाद बात करें अगर हम, तो हमारे पास पूछा गया है social determinants of health includes factors such as income, education and occupation, genetic makeup and family history, lifestyle choices and personal behaviours, all of the above. तो याद रखना इस क्वेश्चन का answer all of the above है। सोशल डिटर्मिनेंट्स जो है हेल्थ के वो इंक्लूड्स इन सबको करते हैं, income, education, occupation, genetic makeup and family history, lifestyle choices and personal behaviours, सारी की सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं इसके अंदर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया income inequality is often measured using, ये किस तरह मेजर्ड होती है? गिनी कोफिशिएंट से, पॉवर्टी हेड काउंट रेशियो से, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट से, एम्प्लॉयमेंट टू पॉपुलेशन रेशियो से। तो याद रखना गिनी कोफिशिएंट से हमारे पास इनकम इनइक्वलिटी को मेजर किया जाता है यूज़ करके। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया which are the following are the main social indicator of development. हमारे पास ए एजुकेशन, हेल्थ, फिर employment rates, gender equalities, all of these. तो इस क्वेश्चन का आंसर है answer E all of these, यानी कि education, health, employment rates, gender equality are the main social indicators of development, ये आपने याद रखना है। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, a well known example of social indicators of development is the dash index which combines one economic indicator with two social indicators, life expectancy and year of schooling into one score and ranks countries accordingly. Human development index, board market index, sectoral index, none of these. तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number A, human development index जो है ये एक वेल नोन एग्जांपल है सोशल इंडिकेटर ऑफ डेवलपमेंट की। Is the human development index which combines one economic indicators with two social indicators, life expectancy and year of schooling into one score and ranks country accordingly. तो ये आपको पता होना चाहिए। ओके, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है यहाँ पे what is the rank of India in human development index in 2024, 136, 134, 132, 140। अगर आपने लेक्चर को अच्छे से सुना है तो आप आंसर दे पाएंगे 134। ओके, अगर हम बात करते हैं यहाँ पे India ranking on the United Nation human development index improved by one position in 2022 to 134 out of 193 countries ranked compare to 135 out of 192 countries ranked in 2021। 2021 में ये कितना था हमारे पास 135 था on the back of marginal increase in its HDI value of 0.644 compare to 0.633 in 2021। तो ये आप पीडीएफ में भी वहाँ पढ़ लेना। ओके, तो ये हमने क्वेश्चन आज की इस वीडियो में डिस्कस किए। कितने आपने पूरा वीडियो देखा है, जिसने भी पूरा वीडियो देखा है वो भी कमेंट बॉक्स में बताएगा वीडियो कैसा लगा, हमारे लेक्चर कैसे लगते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपकी राय हमारे लिए एक मोटिवेशन होती है, आप ही हमारी मोटिवेशन है और ये आपका ही चैनल है। ओके, पढ़ाई के साथ साथ अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखिएगा। आज की वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। बाकी जीके की जो वीडियोस हैं वो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी, डेली लेक्चर आता है। कंप्यूटर की वीडियोज़ नहीं देखी हुई तो सबसे अगर मैंने मेहनत से अगर कोई वीडियो पढ़ाया हुआ है ना, जो लेक्चर्स पढ़ाए हैं ना, कंप्यूटर पर बहुत मेहनत लगती है, क्योंकि मैंने सारी चीज़ें इधर उधर से करके उसको पढ़ाया हुआ है वहाँ पर। तो आप जाएँ, 4 लेक्चर अपलोड हो चुके हैं, उनको भी देखें, तो सारे लेक्चर आपको अच्छे लगेंगे, सारे आपको हेल्प करेंगे। ठीक है, आज की वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं। Take care of yourself.